आज मैं बना रही हूँ सैंडविच। चार तरीके की सैंडविच की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और चारों ही की रेसिपी जो है वो बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ही सारे सैंडविचेस बनाए हैं। बच्चों के टिफ़िन में ये आसानी से बना के दिए जा सकते हैं। तो चलिए इनकी रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे bread roll. Bread roll के लिए एक उबला हुआ आलू ले लेना है और इसे इस तरह से मैश कर लेना है। आलू को पहले से बॉईल करके रखेंगे तो बनाने में काफ़ी आसानी होगी, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और इसके बाद में हम वन टेबल स्पून ऐड करेंगे इसमें बारीक कटा हुआ प्याज। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून कद्दूकस किया हुआ गाजर और वन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ हरा धनिया। कुछ मसाले ले लेंगे, वन फोर टी स्पून भुने हुए जीरे का पाउडर और वन फोर टी स्पून हम लेंगे यहाँ पे आमचूर पाउडर और नमक जो है वो हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस स्टफिंग से हमें दो तरीके के सैंडविच बनाना है, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। स्टफिंग बनकर अब तैयार है हमारी, तो हम ब्रेड ले लेंगे। ब्रेड मैंने brown bread ली हुई है और इस ब्रेड को हमें बेलन से बेल लेना है। तो हम ब्रेड को बोर्ड पे निकाल लेंगे बेलने के लिए और एक एक ब्रेड लेकर हमें इसे रोल करना है इस तरह से। ये बेलन को इस तरह से इसके ऊपर रोल कर लेंगे। ब्रेड को अच्छी तरह से रोल कर ले बेलन से। इसके बाद में हम इसमें टोमेटो kechap लगा देंगे और टोमेटो kechap को पूरे ब्रेड पे इस तरह से स्प्रेड कर लेना है। इसके बाद में हमने जो स्टफिंग बना के तैयार की थी उसे रख लेंगे ब्रेड के ऊपर। इस स्टफिंग को हमें ब्रेड के आधे हिस्से में ही रखना है, पूरे हिस्से में नहीं रखना है। और आधे हिस्से में रखने के बाद हमें इस ब्रेड को रोल कर लेना है और इस तरह से हम रोल कर लेंगे। एकदम स्लो स्लो रोल करेंगे, नहीं तो ब्रेड जो है वो ब्रेक हो जाएगी। देखिए इस तरह से हमें सारे रोल्स बना के तैयार कर लेना है। तो बाकी की ब्रेड्स के भी हम इसी तरह से रोल बना के तैयार कर लेंगे स्टफिंग के साथ। आप यहाँ चाहें तो टोमेटो kechap की जगह होममेड जो चटनी बनाते हैं वो भी लगा सकते हैं। अकॉर्डिंग टू आपके बच्चे को क्या पसंद है, अगर उसे चटनी पसंद आती है तो आप चटनी लगाएं, वो उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए सारे रोल्स बन के तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें कट कर लेंगे। सारे bread roll को हम स्लो स्लो कट कर लेंगे। इस bread roll की स्टफिंग में हमने जो मसाला बनाया है उसके साथ आप अपने बच्चों की चॉइस की वेजीज़ भी ऐड कर सकते हैं, जो वेजिटेबल उन्हें पसंद है वो दे सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से दिखेगा कट करने के बाद रोल। और इसी तरह से बाकी के रोल्स हम कट कर लेंगे। और अब हम इन्हें शैलो फ्राई कर लेंगे। तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक पैन रखा हुआ है, इस पे हम वन टेबलस्पून ऑयल लेंगे और ऑयल लेने के बाद पूरे पैन में हमें ऑयल को अच्छे से स्प्रेड कर देना है।
इसके बाद हम इसमें वन फोर टीस्पून जीरा डालेंगे और जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाने के बाद हमने जो bread roll बनाई है उसे डाल देंगे। आप यहाँ चाहें तो एक साथ सारी डाल सकते हैं, मैं एक एक करके डाल रही हूँ। और इसे हमें एक मिनट के लिए फ्राई करना है, दोनों ही साइड से एक एक मिनट के लिए हमें फ्राई कर लेना है। अब ये एक साइड से फ्राई हो चुके हैं, दूसरे साइड से भी हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। और इनमें बहुत ही बढ़िया कलर आ जाता है जब ये इस तरह से फ्राई हो जाते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। बच्चों को भी ये बहुत ही टेस्टी लगती है क्योंकि इसमें एक क्रंची सा टेस्ट होता है जो बहुत पसंद आता है और स्टफिंग जो है वो काफ़ी चटपटी सी है। इसके बाद में हम इसे हरे धनिए से गार्निश कर देंगे। इसके बाद में गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद आप चाहें यहाँ तो थोड़ा सा आमचूर पाउडर डाल सकते हैं और चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं। अगर आपका बच्चा थोड़ा सा तीखा खाना पसंद करता है तो आप ज़रूर ऐड करें, पर मैंने यहाँ पे एकदम छोटे बच्चों के लिए बनाया हुआ है जिन्हें मिर्ची बिल्कुल पसंद नहीं आती है, उनके लिए। अब हम टिफ़िन में निकाल लेंगे। और एक बात कि अगर आप चाहें तो इन जो ब्रेड रोल्स हैं इन्हें बिना कट किए हुए भी फ्राई कर सकते हैं, वैसे भी अच्छा लगता है बिकॉज़ ये कट करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम जाता है। और एक फ्रूट के साथ हम इस Tiffin Box को कंप्लीट करेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। तो नेक्स्ट रेसिपी भी हमारी जो है वो ब्रेड की है। तो मैंने यहाँ पे white bread ली हुई है। अब ये जो ब्रेड है इसके कॉर्नर्स को हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से हम साइड साइड से इसके कॉर्नर्स को कट कर लेंगे। यहाँ पे ब्रेड आप अपनी चॉइस के ले सकते हैं, brown bread, multigrain bread या फिर white bread. और ये देखिए इस तरह से हमने इसके सारे कॉर्नर्स कट कर लिए हैं। इसके बाद में हमें क्या करना है, इसे फोर क्यूब्स में कट करना है, मतलब कि एक ब्रेड के हमें चार हिस्से करने हैं। और मैं यहाँ पे एक ब्रेड और ले रही हूँ। अब यहाँ पे हमें इन ब्रेड में टोमेटो kechap लगा लेना है। तो उस टोमेटो kechap को पूरे ब्रेड पे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेना है। अगर आपका बच्चा ग्रीन चटनी खाना पसंद करता है तो आप वो भी लगा सकते हैं। इसके बाद में हम सेम स्टफिंग यूज़ करेंगे जो हमने bread roll के लिए बनाई थी, वही स्टफिंग। और एक ही स्टफिंग से कई सारे सैंडविचेस अलग-अलग तरीके से बनाए जा सकते हैं। और अब ये जो स्टफिंग है इसको पूरे ब्रेड पे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेना है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि इस स्टफिंग में आप अपने बच्चों की चॉइस की कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद में स्टफिंग रखने के बाद में हम इसे दूसरी ब्रेड से कवर कर देंगे। और इसके बाद में हमें इसके क्यूब्स कट कर लेने हैं, यानी एक ब्रेड के हमें चार हिस्से कर लेने हैं। तो अब चलिए इस ब्रेड को फटाफट से कट कर लेते हैं।
ब्रेड को इस तरह से कट कर लेने के बाद ये बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है कि एकदम mini sadwich बनाया है हमने। और इसके बाद में हम इसे शेव ले लेंगे, बारीक शेव जो होती है, और इसे कोट कर लेंगे इन सैंडविचेस को। तो ये देखिए, चारों ही एंड से इसे हम इस तरह से कोटिंग कर लेंगे शेव से। इसे कि देखने में भी बहुत इंटरेस्टिंग लगता है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। सभी सैंडविचेस को अच्छे से शेव से कोट करने के बाद में अब हमने ये जो मिनी सैंडविचेस हैं रेडी कर लिए हैं और इसे हम टिफ़िन में रख लेंगे। अब ये टिफ़िन सिर्फ सैंडविच से कंप्लीट नहीं होता है, तो इस टिफ़िन को कंप्लीट करने के लिए हम यहाँ पे सैलेड ले लेंगे, क्यूकम्बर और कैरेट लिया हुआ है, इससे हम टिफ़िन को कंप्लीट कर लेंगे। और ये अब हमारा जो सेकंड टिफ़िन है ब्रेड से बना हुआ वो बनकर तैयार है। तो अब हम चलते हैं थर्ड नंबर के ब्रेड की जो रेसिपी हमारी उसके लिए। उसके लिए भी मैंने सेम चीज़ की है कि मैंने एक उबला हुआ आलू लिया है और उसे भी हम लोग मैश कर लेंगे। यहाँ पे मैं बना रही हूँ masala toast, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। और अब ये आलू को मैश करने के बाद वन टेबलस्पून हम लेंगे grated carrot और वन टेबलस्पून हम ग्रेट किया हुआ पनीर भी ले लेंगे। और इसके बाद में सेम क्वांटिटी में हम हरा धनिया ले लेंगे। और हरा धनिया लेने के बाद में इसमें हम वन फोर टी स्पून जीरा पाउडर लेंगे, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही रखेंगे। और इसके बाद में वन फोर टी स्पून हम लेंगे आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर से जो मसाले की स्टफिंग है वो बहुत ही चटपटी सी लगेगी। मैंने इस स्टफिंग में बिल्कुल भी तीखा ऐड नहीं किया है और अगर आप चाहें तो आप कर सकते हैं। तो ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम ले लेंगे ब्रेड। ब्रेड भी आप अपनी चॉइस से ले सकते हैं। मैंने brown bread लिए हुए हैं। अब इस ब्रेड पे हम फटाफट से टोमेटो kechap लगा लेंगे। ब्रेड पे टोमेटो kechap जब भी लगाएं तो पूरे ब्रेड को कॉर्नर्स को भी कवर करें टोमेटो kechap से। और इसके बाद में हम लेंगे एक चीज़ स्लाइस, देखिए इस तरह से, और इसके ऊपर हमने जो स्टफिंग बनाई थी उसे रख लेंगे। चीज़ स्लाइस को स्टफिंग के साथ पूरी तरह से कवर कर लेना है, कॉर्नर्स बिल्कुल भी छूटने नहीं चाहिए, सेम टेस्ट आना चाहिए कॉर्नर्स में भी। अब ये जो सैंडविच है ये टोस्ट करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो आप जो ये सैंडविच की स्टफिंग है इसे दो सैंडविचेस आराम से बना सकते हैं। और अब हम इस सैंडविच को दूसरी ब्रेड से कवर कर लेंगे। सैंडविच हमारा रेडी है। सैंडविच को टोस्ट कर लेंगे। टोस्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे ग्रिल पैन लिया है और इसमें हाफ टी स्पून बटर डाला है। बटर डाल के इसे इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे बटर को। आप चाहें तो नॉर्मल पैन भी ले सकते हैं और बटर की जगह आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं।
इसके बाद में ऊपरी हिस्से में भी हमें बटर लगा लेना है। मैंने यहाँ गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम रखा है और एक मिनट के लिए मैं इसे टोस्ट कर रही हूँ। तो दोनों साइड से हमें एक एक मिनट का टोस्ट कर लेना है। अब यहाँ पे हम सैंडविच को फ्लिप कर लेंगे और दूसरी साइड से भी इसे अच्छी तरह से टोस्ट कर लेंगे। और अब ये बच्चों के लिए masala toast बनकर तैयार है तो इसे हम निकाल लेंगे बोर्ड पे और इसे कट कर लेंगे। अब हम ले लेंगे एक टिफ़िन और टिफ़िन में हमने जो masala toast बनाया है उसे ट्रायंगल शेप में कट करके ले लेंगे और इस टिफ़िन को हम कंप्लीट करेंगे रोस्टेड मखाना के साथ। तो ये थर्ड नंबर का टिफ़िन हमारा बनकर तैयार है। इसके बाद में इस वीडियो की लास्ट रेसिपी देख लेते हैं। इसमें काफ़ी सारी वेजीज ऐड की है मैंने तो one tablespoon green capsicum ले लिया है और इसी के साथ में one tablespoon grated carrot ले लिया है और वन टेबलस्पून बारीक कटा हुआ कैबेज ले लिया है। वन टेबलस्पून बॉईल किए हुए कॉर्न ले लेंगे और इसके बाद में टू टेबलस्पून हम हंग कर्ड लेंगे, यानी दही का जो सारा एक्स्ट्रा पानी होता है उसे निकाल के हमें जो थिक वाला दही है वो ले लेना है। इसी के साथ हम कुछ मसाले भी ऐड कर लेंगे। वन फोर्थ टीस्पून चाट मसाला लेंगे और चुटकी भर हम काली मिर्च का पाउडर ले लेंगे और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। और अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और एकदम क्रीमी टेक्सचर से हमें स्टफिंग बना के तैयार कर लेनी है। अगर आपके बच्चे को दही नहीं पसंद आता है तो आप इसकी जगह फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये जो हमारी स्टफिंग है, ये बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे और यहाँ पे ब्रेड ले लेंगे। तो इस तरह से मैंने वाइट ब्रेड ली हुई है और इस ब्रेड को हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से मैंने ग्लास का यूज़ किया है इसे कट करने के लिए। अगर आपके पास इस तरह से कटर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं और इस तरह से सर्कल शेप में हम ब्रेड्स को कट कर लेंगे। मैंने यहाँ चार ब्रेड को कट किया हुआ है और जो इसके कॉर्नर्स थे उसे हम फेंकेंगे नहीं, उसका हम दूसरी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से जो ये ब्रेड बची हुई है, इसका आप ब्रेड क्रम्स बना के दूसरी रेसिपी में यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद में हम हमारी स्टफिंग ले लेंगे जो हमने बना के तैयार की थी और इस ब्रेड के ऊपर इस स्टफिंग को रख लेंगे और अच्छे से स्प्रेड करते हुए हमें इसे कवर कर लेना है। सो अब ये क्रीमी सैंडविच भी बनकर तैयार है। अब हमने इसमें स्टफिंग अच्छी तरह से रख ली है और इसे दूसरी ब्रेड से हम इस तरह से कवर कर लेंगे। तो देखिए इसकी स्टफिंग जो है वो बहुत ही टेम्पटिंग है, बहुत ही पसंद आएगी बच्चों को। इस तरह से भी बना के दिया जा सकता है टिफ़िन में।
इसी तरह दूसरा सैंडविच भी बनाकर तैयार कर लेंगे और टिफ़िन को हम हम कंप्लीट कर लेंगे तो ये हमारा टिफ़िन बिल्कुल रेडी है। क्रीमी सा सैंडविच बनकर तैयार है। इस तरह से भी आप बच्चों को बना के देंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा। इस वीडियो में मैंने चार तरीके की ब्रेड की रेसिपी आपके साथ शेयर की है टिफ़िन के लिए। अगर आपको ये पसंद आई है तो सबके साथ शेयर ज़रूर करें। मैं आगे भी इसी तरीके की वीडियोस डालने वाली हूँ जो स्पेशली टिफ़िन के लिए होगी। And thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।